रोहित है। आज हम लोग शेरशाह सूरी जो कि Bihar के रहने वाले हैं उनके बारे में कंप्लीट डिस्क्रिप्शन करेंगे। इसको हम लोग वीडियो को दो पार्ट में बनाएंगे, पार्ट वन पार्ट टू करके, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगर आप शेरशाह सूरी के बारे में देखेंगे तो आप BPSC का कोई भी पेपर आप उठाकर देख लीजिए, BPSC का मेंस या प्रीलिम्स, दोनों जगह आपको शेरशाह सूरी के इर्द गिर्द प्रश्न मिलेंगे ही मिलेंगे। पर अभी क्या है कि क्वेश्चंस जो ट्रिवियल टाइप के क्वेश्चंस हैं वो पूछे जा चुके हैं, तो हम लोगों को थोड़ा सा और आगे बढ़कर पढ़ना होगा क्योंकि मेंस में भी इस्तेमाल हो जाएगा और प्रीलिम्स में अगर प्रश्न आता है तो हमसे गलत नहीं होना चाहिए। ये सब कुछ एरिया है, जैसे बख्तियार खिलजी वाला है, शेरशाह सूरी वाला है, तो मेडिवल इंडिया का ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्रश्न पूछे ही जाते हैं, तो इसलिए इसको हम लोग ग्रेट डिटेल में पढ़ेंगे <coughs> सॉरी और इसको करेंगे। अगर आप सूरी डायनेस्टी की बात करते हैं तो सूरी डायनेस्टी जो है, अगर मोटा मोटी आप बात करें तो 1540 से लेके 1556 तक सूरवंश चलता है। जो सूर डायनेस्टी है, सूर डायनेस्टी का फाउंडर है शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी जो है, ये जो शेरशाह सूरी हैं, he is the founder of the Sur dynasty. यही सूर डायनेस्टी के संस्थापक हैं। ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये sasaram के रहने वाले हैं। Where is Sasaram? Sasaram headquarter है, जो जिला है Bihar का, उसका नाम है रोहतास। शेरशाह सूरी वहीं के रहने वाले हैं। अब आप ध्यान से देखें तो पहला इंफॉर्मेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, सूर डायनेस्टी का फाउंडर कौन है, तो शेरशाह सूरी है। जो सेकेंड इंपॉर्टेंट जो हिडन फैक्ट है कि Sher Shah Suri <coughs> is the second Afghan ruler to rule India. What do you mean by this? जो अफगानी नस्ल का ये सेकेंड रूलर है जो पूरे भारत पर रूल करता है। It is an important question जो आपकी BPSC में पूछा जा सकता है। तो हमारे जहन में पहला प्रश्न ये आना चाहिए कि फिर पहला रूलर कौन है जो पूरे Bihar को, जो अफगानी मूल का है और पूरे देश को रूल करता है, तो वो लोधीज रूल करते हैं। लो, आपको ये पता होना चाहिए कि लोधी जो है अफगानी मूल के हैं और लोधीज जो है अफगानी मूल के पहले शासक हैं जो पूरे भारत पे रूल करते हैं, और जो दूसरा शासक है वो शेरशाह सूरी है। अब आप देखें कि शेरशाह सूरी जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें दो चीज़ के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। जब हम शेरशाह सूरी को पढ़ रहे हैं तो दो चीज़ हम लोग को पता होना चाहिए कि शेरशाह सूरी की जो पूरी स्टोरी होगी वो दो योद्धाओं की लड़ाई की स्टोरी है। एक हुमायूं जो मुगल रूलर है, और दूसरा शेरशाह सूरी जो सूर्यवंश का संस्थापक है। पूरी स्टोरी इनकी लड़ाई के इर्द गिर्द घूमते रहेगी। तो what we are doing is we are trying to create a broad contour जिसके तहत हम स्टडी करेंगे। ब्रॉड कंटूर में पहला हमारा इंफॉर्मेशन ये हो गया कि जो भी हम शेरशाह सूरी को पढ़ रहे हैं it will revolve around Humayun and Sher Shah Suri की लड़ाई के बारे में। अगर आप शेरशाह सूरी का ब्रॉड आउटलाइन का दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर आप देखें तो आप ये पाएंगे कि इसमें दो युद्ध बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जो हर आदमी को पता होना चाहिए। <clears throat> पहला जो युद्ध है वो है battle of Chausa, battle of Chausa, ठीक है। Where is Chausa? Chausa is a village in Buxar. अगर मैं आपसे पूछूं कि आप ये बताओ कि चौसा के बारे में कुछ और एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे दो ज्योग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये याद रखिएगा कि चौसा ही वो जगह है जहां पर गंगा इंटर्स Bihar. जो बैटल ऑफ चौसा के बारे में ग्रेट डिटेल में हम लोग आगे पढ़ेंगे, पर यह हमें पता होना चाहिए कि बैटल ऑफ चौसा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कब होता है बैटल ऑफ चौसा? 1539 में। यह बैटल क्यों इंपॉर्टेंट है? पहला इंपॉर्टेंट यह है कि इस बैटल में हुमायूं को शेरशाह सूरी हराएंगे और जो अपना टाइटल लेंगे, he took the title of Shah, and this has been asked in number of times in different competitive examinations. जो इनका टाइटल है शेर शाह सूरी, तो <coughs> सॉरी, जो शाह का ये टाइटल लेते हैं वो बैटल ऑफ चौसा में ही लेते हैं। The next important battle which you need to remember is battle of Bilgram. This Battle of Bilgram is often called as the Battle of Kannauj. Where is Kannauj? Kannauj is in UP. कब होता है? 1540 में होता है। जो बैटल ऑफ बिलग्राम है ये most important battle of Sher Shah Suri है, इन द सेंस that जब इस बैटल ऑफ बिलग्राम में शेरशाह सूरी जो है वो हुमायूं को कंप्लीटली डिफीट करता है, कंप्लीटली डिफीट करेगा। जब हुमायूं को कंप्लीटली डिफीट करेगा तो इसी बैटल ऑफ कन्नौज के द्वारा ही become the ruler of India. Are you getting what I am trying to emphasize? वो रूलर ऑफ इंडिया बनता है। तो ये मेरा ब्रॉड कॉन्टूर है जिसके तहत हम लोग की पढ़ाई चलेगी। We will study battle of Buxar in, uh, battle of Chausa in great detail, battle of Bilgram पर आपको ये पता होना चाहिए ब्रॉड कंटूर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। नाउ <coughs> ये जो हमें स्टोरी बता रहे हैं, आप तो ये भी बोल सकते हैं कि ये जो आप स्टोरी बता रहे हैं साहब, ये स्टोरी मनगढ़ंत कहानी भी तो हो सकती है। व्हाट आर द सोर्सेज जहां से आप ये कहानी को उठा रहे हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप पढ़ें तो सोर्सेज को पढ़ें कि कहां से आप ये कहानी उठा रहे हैं। जो पहला सोर्स है जो हमें इंफॉर्मेशन देता है, उस सोर्स का नाम है तारीख ए दाऊदी। क्या है तारीख ए दाऊदी, कौन लिखता है, पहली बात आपको पता होना चाहिए। ये एक किताब है जो अब्दुल्ला लिखते हैं। इस किताब में शेरशाह सूरी के जिक्र है। दूसरा जो सोर्स है वो है तारीख ए शेरशाही, जहां से ये सब स्टोरी हम लोग आपको बताएंगे। कौन लिखता है तारीख है शेरशाही? तारीख है, कभी कभी कहा जाता है कि 1500, कोई किताब 80 कहेगा, कोई क्या कहेगा कि 1582 में लिखा जाएगा। कौन लिखता है? ये जो किताब है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिखा जाता है अब्बास खान सरवानी के द्वारा। ठीक है, अब्बास खान सरवानी के द्वारा ये किताब लिखी जाती है, तारीख है शेरशाही। जो थर्ड इंपॉर्टेंट सोर्स है जिसके तहत हम सारा स्टोरी आपको बताने वाले हैं वो है मलिक मोहम्मद जैसी के द्वारा रचित कृतियां। मलिक मोहम्मद, देखो आप कितना इंपॉर्टेंट चीज में आप घुस रहे हैं। यहां से एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि ये जो मलिक मोहम्मद जैसी है, ये मलिक मोहम्मद जैसी, ये वही मलिक मोहम्मद जैसी हैं जो पद्मावत की रचना करते हैं। ये मलिक मोहम्मद जैसी जो है, he is a contemporary to whom? He is contemporary to Sher Shah Suri. Sher Shah Suri के कंटेम्पररी हैं। मलिक मोहम्मद जैसी पद्मावत की रचना करते हैं। कब मलिक मोहम्मद जैसी पद्मावत की रचना करते हैं? 1540 से 42 के बीच में रचना करते हैं। मलिक मोहम्मद जैसी की और कृतियां क्या हैं? अगर आप देखें तो उनकी एक की, <coughs> सॉरी कृति का नाम है बारह मासा, बारह महीना। उनकी दूसरी कृति की नाम है आखिरी कलम। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका आप समझ लें। और तीसरी उनकी इंपॉर्टेंट जो कृति है वो है अखरावत। तो अगर जो भी शेरशाह सूरी के बारे में इंफॉर्मेशन हमें मिलता है वो इन तीन सोर्स के बारे में मिलता है, सोर्स से मिलता है। तारीख है दाऊदी अब्दुल्ला के द्वारा, तारीख है शेरशाही और मलिक मोहम्मद जैसी। देखिए थोड़ा सा हट के मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अभी आप देख रहे होंगे, अगर आप न्यूज़ को पढ़ते हो तो आप पद्मावत के बारे में हमेशा न्यूज़ में चल रहा है कि पद्मावत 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 किसकी स्टोरी है? पद्मावत अलाउद्दीन खिलजी और रानी पद्मती की, पद्मावती की स्टोरी है। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी का आप रेन देखें तो कब है? 1290 से लेकर 1316 के बीच में है। रचना कब हो रही है मलिक मोहम्मद जैसी के द्वारा? 1540 से 42 के बीच में। तो अब आप देखिए <coughs> अलाउद्दीन खिलजी है 1290 से 1316 के बीच में और रचना हो रही है 1540 से 42 के बीच में। Can't we say that this Padmavat story जो नोवेल है, it is more of a figment of the imagination.
ये परिकल्पना है लेखक का, इसका रियलिटी से कोई संबंध नहीं है और यही विवाद का कारण है। इन्होंने अपनी कहानी गढ़ दी क्योंकि आप तो उस समय थे ही नहीं, तो आपको क्या सत्य के बारे में पता है। तो Padmavat is more a figment of the imagination of Malik Mohammad Jaisi rather than it is a reality, है ना। तो आप देखिए कि दोनों का ड्यूरेशन में अंतर है। तो इस तरह से आप चीज़ों को एनालाइज करेंगे, इससे रिलेटेड नहीं है पर मैंने आपको बता दिया। पर ये तीन सोर्स हैं जिससे हमको शेरशाह सूरी के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। एक चीज़ मैं आपको यहीं पर बता देना चाहता हूँ कि जो तारीख है दौदी किताब है ना, इस किताब में ये मेंशन है <coughs> कि शेरशाह सूरी जब आए देश को रूल करने, तो पहला इन्होंने काम किया कि Bihar का उस समय कैपिटल क्या था, Bihar शरीफ। इन्होंने Bihar शरीफ से कैपिटल को शिफ्ट करके पटना कर देते हैं। और जो पटना का जो अभी प्रेजेंट नाम पटना है, पहले पाटलिपुत्र था, प्रेजेंट नाम of Patna was given in the reign of Sher Shah Suri. ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो पटना का नाम का बहुत सारे स्टोरीज हैं, एक तो है कि पटन देवी के नाम पर है, पर पटना का जो प्रेजेंट अभी पटना का नाम जो है वो शेरशाह सूरी के समय कैपिटल को Bihar शरीफ से पटना शिफ्ट किया जाता है और पटना का नाम पटना रखा जाता है, जो अभी प्रेजेंट डे नाम है। अच्छा ये बताइए Bihar का Bihar नाम कैसे पड़ा? Bihar का Bihar नाम Bihar शरीफ के नाम पर पड़ता है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग और डिटेल में पढ़ेंगे बाद में, पर ये आपको पता होना चाहिए। तारीख है दौदी किताब में पटना के बारे में जिक्र है कि Bihar शरीफ से पटना को शिफ्ट किया जाता है और पटना का प्रेजेंट नाम पटना शेरशाह सूरी के द्वारा ही रखा जाता है। यहां तक आपको <coughs> पता होना चाहिए, सॉरी। अब देखिए ट्रिवियल क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, हम लोग थोड़ा अलग हटके पढ़ते हैं कि कहीं से भी क्वेश्चन आए तो हम लोग मार सके। अब आप देखिए मैंने बनाया एक historical monuments which were, which are associated with the Sher Shah Suri. अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो फोटो किस चीज का फोटो है, ये फोटो जो है this is the tomb of Sher Shah at Sasaram. क्या सिग्निफिकेंट फीचर है इस टुम्ब की? इस टुम्ब के जो आर्किटेक्ट हैं उनका नाम है Aliwal Khan. He is the architect of this tomb, Sasaram में है। आप इस आदमी शेरशाह सूरी के बारे में आप देखिए, sasaram के रहने वाले हैं। He was so much attach to the Sasaram कि अपने जीवन काल में ही 1540 से 45 के बीच में ही अपना टुम्ब बनाते हैं sasaram में। ये चाहते तो देश में कहीं भी बना सकते थे। तो ये जो टुम्ब इन्होंने बनाया है अपने जिंदा रहते वक्त ही बना लिए हैं sasaram में ये टुम्ब। सी द ब्यूटी।
ठीक है, व्हाट डज इट, ये डिपिक्ट क्या करता है कि he is so much attach to his birth place, जो इनका sasaram है, जो इनका एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है, जो इनकी जमीन है, वहां से जुड़े रहते हैं और अपनी टूम सासा-, sasaram में बनाते हैं। और स्ट्राइकिंग फीचर आप कुछ सोच सकते हैं। देखिए इस तरह के प्रश्न अभी नहीं पूछे जा चुके हैं BPSC में और ऐसे ही आपको करना है, ट्रिवियल प्रश्न पूछे जा चुके हैं। एक चीज क्या है कि उन्नीस सौ अंठानवे में आप ये पाते हैं कि 1998 में <coughs> भारत की तरफ से बहुत नाम जाते हैं कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो लिस्टिंग होता है उसमें बहुत सारे नाम जाते हैं कि ये भाई साहब ताजमहल रख लीजिए, ये रख लीजिए, ये रख लीजिए, ये रख लीजिए। तो उन्नीस सौ अंठानवे में टूम्ब ऑफ शेरशाह भारत की तरफ से नॉमिनेशन में गया था। नहीं मिलता है वो अलग बात है, पर ये आपको इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए कि उन्नीस सौ अंठानवे में भारत सरकार ने शेरशाह के टूम्ब को भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्ट करवाने के लिए भेजा था। ये आपका पहला, आपका प्रश्न भी पूछ सकता है कि which are the following monuments associated with the Sher Shah, तो उसमें एक है ये। आगे बढ़े, ये क्या है? ये बहुत ही खूबसूरत है, आप ये देखिए, ये है रोहतास फोर्ट। कहाँ पे है रोहतास फोर्ट? ये पाकिस्तान में है। एक शेरशाह सूरी से रोहतास गढ़ फोर्ट भी एसोसिएटेड है and that is in Rohtas, Sasaram के पास ही Rohtas fort. But this is the Rohtas fort which I wanted to mention कि <coughs> रोहतास फोर्ट जो है पाकिस्तान में है, और ये जो रोहतास फोर्ट है इसको उन्नीस सौ संतानवे में शेरशाह सूरी के द्वारा ब-, अ, निर्मित है। इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिलता है। ये पाकिस्तान में है। किस नदी के तट पर है? झेलम नदी के तट पर है। क्यों, कब बनाया गया है? 1541 में बनाया गया है। क्यों? अब देखिए 1540 में बैटल ऑफ कन्नौज में हुमायूं को हरा देता है, जो कि मुगल शासक रहता है, उसको खदेड़ देते हैं शेरशाह सूरी। जब शेरशाह सूरी उसको खदेड़ते हैं तो नॉर्थ वेस्ट की तरफ भाग जाता है, अफगानिस्तान की तरफ भाग जाता है। तो ये पाकिस्तान जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है वहां पे ये फोर्टिफिकेशन करते हैं कि हुमायूं आक्रमण नहीं कर सके, to protect from Humayun's invasion. And let me remind you, let me re-emphasize this, उन्नीस सौ संतानवे में इस साइट को वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिल चुका है यूनेस्को के द्वारा। थर्ड इंपॉर्टेंट, तो ये आपका सेकंड जगह है जो एसोसिएट हो सकता है। थर्ड इंपॉर्टेंट, इस फोर्ट का नाम आप बताइए, ये थर्ड है। ये जो है इसका नाम है कलिंजार फोर्ट, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। This is Kalinjar fort. Where it is Kalinjar fort? It is in Bundelkhand. कहां पे? उत्तर प्रदेश में। यह है कलिंजार फोर्ट।
कलिंजार फोर्ट के बारे में <coughs> देखिए, ये वही जगह है जहां पर शेरशाह सूरी की मौत होती है। 22 मई 1945 को शेरशाह सूरी की मौत होती है। अब आप पढ़ लीजिए कैसे मौत होती है, है ना। देखिए, जो अंतिम लास्ट फाइट जो शेरशाह सूरी के द्वारा होता है, जो लास्ट फाइट, जो अंतिम लड़ाई ये लड़ते हैं, वो चंदेल राजपूत के साथ लड़ते हैं। Chandel Rajput last fight. Chandel Rajput का एक राजा है, उसका नाम है बीरभान, ठीक है। बीरभान हुमायूं का आदमी है। आपको मैंने शुरू में बताया कि हुमायूं से इनकी अदावत चल रही है। जब शेरशाह सूरी को पता चलता है कि बीरभान हुमायूं का आदमी है, तो बीरभान को ये खदेड़ना स्टार्ट करते हैं। बीरभान भागते भागते अपने दोस्त कीरत सिंह के पास चले जाते हैं। कीरत सिंह कौन है? कीरत सिंह कलिंजार के राजा हैं। शेरशाह सूरी क्या करेंगे? जब तुम कीरत सिंह के पास भाग गए हो और शेरशाह सूरी से तुम्हारी अदावत है, तो शेरशाह सूरी अटैक्ट कलिंजार। जब कलिंजार को अटैक करते हैं शेरशाह सूरी, ये जीत जाते हैं। जब जीत जाते हैं 1545 में, तो जीत का जश्न मनेगा। जब जीत का जश्न मनेगा तो जीत के जश्न में इतने खो जाते हैं कि एक हथगोला का प्रयोग करते हैं। जश्न में हथगोला, जैसे आप देखते हैं कि शादी वादी में लोग फायरिंग करता है, तो ये हथगोला का प्रयोग करते हैं। उस हथगोला को उक्का कहा जाता है, यू डबल के ए, ठीक है। और वो उक्का दीवार पर टकराता है और वहां से टकराकर शेरशाह सूरी पे, अ, को लगता है और शेरशाह सूरी इसी कलिंजार फोर्ट में इनकी मृत्यु हो जाती है। ये प्रश्न बताने का मतलब, ये फैक्ट बताने का मतलब क्या हुआ? ये फैक्ट बताने का आपको मात्र एक मतलब है कि अगर आपसे प्रश्न पूछ ले which of the following monuments are associated with the Sher Shah Suri, Kalinjar fort, Rohtas fort Pakistan, Rohtasgarh fort Bihar और <coughs> tomb of Sher Shah at Sasaram, तो आपको मारने में सहूलियत हो और आपको स्टोरी भी पता हो। अब आप ध्यान से देखिए, ये कलिंजार फोर्ट हो गया, ठीक है। This is see the beauty, कितना सुंदर झेलम नदी के तट पर बनाया हुआ, कितना अच्छा फोर्टिफिकेशन किया हुआ है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ठीक है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि which structure which has been made by the Sher Shah has got the UNESCO world heritage site. उसमें एक रोहतास, रोहतासगढ़ फोर्ट आपको sasaram भी रहेगा, रोहतासगढ़ फोर्ट, तो आप रोहतासगढ़ फोर्ट मार देंगे तो आप गलत हो जाएंगे, तो that is the Rohtasgarh fort in Pakistan, ठीक है। नाउ लेट्स स्टार्ट, अब हम लोग इनके बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं, शेरशाह सूरी के बारे में। देखो, what are the basic facts which are associated with the Sher Shah Suri and the battle of Surajgarh, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, शेरशाह सूरी का जो जन्म है वो <coughs> 1486 लिखा हुआ है, कोई कोई किताब इसको 1482 भी लिखता है, तो आप इसको देख लीजिएगा, 1486 या 1482।
इनका बचपन का क्या नाम है? शेरशाह सूरी का बचपन का क्या नाम है? इनका बचपन का नाम है फरीद खान, ठीक है। इनके पिताजी का नाम क्या है? हसन खान, सूर डायनेस्टी के संस्थापक हैं। सक्सेसर इस्लाम शाह सूरी है। अभी आपको बताया कि 22 मई 1545 को कलिंजार फोर्ट में इनकी मृत्यु होती है। अब आप देखिए, <coughs> अच्छा ये बताइए, मैंने अभी आपको बताया कि ये अफगान ऑरिजिन के हैं, अफगानिस्तान में कहाँ के रहने वाले हैं? देखिए इस तरह के फैक्ट पूछ लेता है। उस गांव का नाम है राहरी, उस गांव का नाम है राहरी, अफगानिस्तान के, वहीं के ये लोग रहने वाले हैं। पर ये रहते कहाँ है? sasaram में रहते हैं। देखिए इनके जो फादर हैं Hasan Khan, he is a jagirdar of Sasaram, he is a jagirdar of Sasaram. When he is a jagirdar of the Sasaram, इनकी बहुत बीवियां हैं। वो जिस बीवी को पसंद करते हैं उनके बच्चे को ज़्यादा पसंद करते हैं। ये पहली बीवी से हैं, अ, शेरशाह, जो अभी शेरशाह नहीं फरीद खान, तो इनको उतना पसंद नहीं करते हैं। तो अपने पिताजी से बहुत इनकी जमती नहीं है। And he goes for study. कहाँ चले जाते हैं पढ़ने के लिए? इनकी शिक्षा कहाँ होती है? इनकी शिक्षा जौनपुर में होती है। ये पूछा हुआ प्रश्न है, जौनपुर में होती है। जौनपुर क्या है? जौनपुर के बारे में आप देखें तो जौनपुर एजुकेशन हब है। ये वही एजुकेशन हब है जो अभी दिल्ली बना हुआ है। जो एजुकेशन हब है, अच्छा जौनपुर का नाम थोड़ा सा एक अलग से इंफॉर्मेशन में दे दूं। जौनपुर की स्थापना कौन करता है? फिरोज शाह तुगलक। किसके नाम पर करता है? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक का नाम क्या है? जौना खान। उन्हीं के नाम पर है जौनपुर। जौनपुर इतना एजुकेशन का हब है कि इस जौनपुर को सिराज हिंद उस समय कहा जाता था। आप समझ लीजिए, सिराज हिंद एजुकेशन का इतना बड़ा हब था। तो मतलब सिराज हैं आप, ताज हैं हिंदुस्तान के। तो where is the where education इनकी होती है? अ, इनकी एजुकेशन जौनपुर में होती है। अब आप देखिए, पिताजी से अदावत है, पिताजी से उतनी जमती नहीं है। जौनपुर में उस समय अगर आप देखें ना तो साउथ Bihar का, अब आप देखें साउथ Bihar जो है उस समय का, उसका एक सूबेदार है। जो साउथ Bihar है उस सूबेदार का नाम है बहार खान लोहानी और मोहम्मद शाह और सुल्तान मोहम्मद, ये सब इन्हीं का नाम है।
सुल्तान मोहम्मद बहार खान लोहानी का। ये सूबेदार हैं साउथ Bihar के, जौनपुर साइड के। पिताजी से जमती नहीं है, शिक्षा दीक्षा वहीं हुई है। ये इसी के अंदर काम करना स्टार्ट करते हैं फरीद खान। जब फरीद खान इसके अंदर काम स्टार्ट करते हैं तो एक बार ये देखते हैं, अ, बहार खान लोहानी कि एक शेर को इन्होंने एक तलवार से मार दिया और वो शेर मर गया। कुछ किंवदंती कहानियां ये हैं कि इन्होंने शेर को पटक के मार दिया। जब इस घटना को बहार खान लोहानी देखते हैं तो इनको शेर शाह, शेर खान की उपाधि देते हैं इनको। <clears throat> तो प्रश्न ये पूछता है कि who gave the title of Sher Khan to Sher Shah Suri, it is Bahar Khan Lohani और मोहम्मद शाह और सुल्तान मोहम्मद, जो उस समय के जौनपुर के, जौनपुर एरिया के सूबेदार थे। अब आप देखिए, who gave the title of Shah, it was during the battle of Chausa. He took the title of, uh, Shah during the battle of Chausa. Sher Khan इनको बहार खान लोहानी दे दिए। अब ध्यान से देखिए, बहार खान लोहानी की डेथ होती है। जब बहार खान लोहानी की डेथ होती है, इनकी डेथ हो गई, तो इनका एक माइनर चाइल्ड है, उस चाइल्ड का नाम है जलाल खान और जलालुद्दीन खान। बहार खान लोहानी की जो बीवी हैं, जो बहार खान लोहानी की जो बीवी हैं, उनका नाम है दूदू बेगम, सॉरी उनका नाम है दूदू बेगम। ये दूदू बेगम जो हैं, चूंकि ये बहुत ही कैपेबल इंसान है शेरशाह सूरी, जब कैपेबल इंसान है तो यहां पे इनकी सेना में बहुत आगे बढ़ता है, और दूदू बेगम इनकी काबिलियत को देखते हुए जो अपना माइनर चाइल्ड है, हस्बैंड मर चुके हैं, तो जलाल खान का इसको केयर टेकर बनाती हैं, दूदू बेगम केयर टेकर इसको बना देती हैं शेरशाह सूरी को। ये आदमी है माइनर चाइल्ड। जब माइनर चाइल्ड है और केयर टेकर बनते हैं तो इस आदमी की क्लाउट बहुत बढ़ती है, शेरशाह सूरी की बहुत क्लाउट बढ़ती है, और जौनपुर पे एकदम अपना सिकंजा कस लेता है। जब जौनपुर में सिकंजा, और ये डिफेक्टो रूलर हो गया, वो बच्चा क्या चला पाएंगे, वो तो चला नहीं पा रहे, he became the de facto ruler. अब क्या होता है कि जब एक आप आदमी को देख रहे हैं कि ये पूरा आप जौनपुर को चला रहा है, वो शेरशाह सूरी चला रहा है, <clears throat> जो वहां के नोबल हैं, जो, जो बहार खान लोहानी के लोग थे, वो नोबल क्या करते हैं, देखते हैं कि इसका तो बहुत मन बढ़ रहा है, वो विरोध करते हैं। और इसकी घटना, इसकी चर्चा उस समय जो बंगाल के रूलर हैं उसका नाम है Nusrat Shah, he is the ruler of Bengal. इनको बोलते हैं कि भाई ये आदमी पूरा एक छत्र राज और कब्जा कर लिया है जौनपुर पर जलाल खान के माइनर होने के कारण, आप हमारी मदद करिए और इस आदमी को डिथ्रो करिए। नुसरत शाह जो हैं वो अपना बेटा कुतुब खान के बेटा है इब्राहिम, इनकी इब्राहिम जो है कुतुब खान का बेटा है, नुसरत शाह का जो नवाब ऑफ, जो रूलर ऑफ बंगाल हैं, इब्राहिम के अंदर बोलते हैं कि जाओ और शेर शाह सूरी को थोड़ा ठीक करके आओ। अब आप देखिए, <clears throat> now a fight will happen between whom, battle of Surajgarh, और कहीं कहीं किताब में इसको सूरज आर एच सूरजगढ़ भी लिखता है, बैटल ऑफ सूरजगढ़ और बैटल ऑफ सूरजगढ़। ये जगह कहाँ है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, मुंगेर में है जगह, ठीक है, मुंगेर में जगह है। इब्राहिम जाते हैं बंगाल के रूलर के द्वारा कि आप जाके शेरशाह सूरी को ठीक करेंगे। शेरशाह सूरी जौनपुर में है, मुंगेर पर लड़ाई होती है। और याद रखिएगा कि this Munger acted as a border line between Bihar and Bengal. पता होना चाहिए कि मुंगेर बॉर्डर लाइन उस समय एक्ट करता था बिहार बंगाल का। बैटल ऑफ सूरजगढ़ जब होता है तो जीतता कौन है? इस बैटल ऑफ सूरजगढ़ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें Sher Shah Suri comes out as victorious. किसको हराता है? इब्राहिम को हराता है। इब्राहिम किसको रिप्रेजेंट करता है? बंगाल के रूलर को रिप्रेजेंट करता है। अब आप देखिए, जो आदमी अभी तक जौनपुर तक रूल कर रहा था, जौनपुर पे एक छत्र राज था, अब जब इब्राहिम को हराता है इसका मतलब नुसरत शाह को हरा देता है और सीधा उसकी सुपरमेसी को चैलेंज करता है और पूरा बंगाल फतह कर लेता है, पूरा बंगाल फतह करता है। अब आप देखिए, जौनपुर का ruler Sher Shah Suri is now the ruler of Bengal. He declares himself as a ruler of Bengal after the Battle of Surajgarh in which he defeated Ibrahim, who was the representative of Nawab of, uh, ruler of Bengal. और जब अपने आप को जब रूलर ऑफ बंगाल डिक्लेयर करता है तो एक टाइटल लेता है, उस टाइटल का नाम है हजरत ए अल्लाह। What is this title? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, try to understand the graph, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। आपसे अगर पूछते कि हजरत अल्लाह का शेरशाह सूरी कब टाइटल लेता है तो बैटल ऑफ सूरजगढ़ पे लेता है। बैटल ऑफ सूरजगढ़ कब होता है? तो 1534 में होता है बैटल ऑफ सूरजगढ़। अब आप देखिए हजरत अल्लाह क्या है, मतलब आप अल्लाह के प्रॉफिट हैं। अल्लाह जो है, जैसे आप जो कैलिप्स वगैरह की बात करते हैं ना, जैसे तुर्क में, तुर्क, तुर्की में उस समय कैलिप्स की बात होती थी, वही वो टाइटल लेता है हजरत अल्लाह, and he declares himself as a ruler of Bengal. एक आदमी, अब आप देखिए, अब आगे की, अ, नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कैसे अपने आप को प्रोलिफरेट करता है और पूरे इंडिया पर रूल करता है। पर अभी आप देखिए कि जौनपुर से उठा हुआ आदमी अब रूलर ऑफ बंगाल कैसे बनता है। Thank you very much. Next video में हम लोग और इस पर डिस्कस करेंगे। तो ये टाइटल हजरत अल्लाह कब लेता है? बंगाल विजय के बाद लेता है। Thank you very much, see you in the next video.